Nai Subah के YouTube channel को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel या विज़िट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naisubah.org naisubah.org।
अस्सलाम वालेकुम and welcome to Nai Subah maths tutorials for foundation course. मैं हूं Anam Tariq. आज का हमारा टॉपिक है TypesOfSet. सबसे पहला हमारे पास Set है Set ऑफ नेचुरल नंबर्स। इसमें हमारे पास 1 से लेकर नंबर शुरू होते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Set of natural number को रिप्रेजेंट करते हैं हम n से। अब हमारे पास नेक्स्ट है Set ऑफ होल नंबर्स। इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम W से और इस Set में हमारे पास जो नंबर्स हैं वो हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5 एंड सो ऑन। इसके आगे जाता जाएगा। जैसे आपने देखा कि नेचुरल नंबर के Set में 1 से नंबर शुरू हो रहे हैं और होल नंबर के Set में 0 से नंबर शुरू हो रहे हैं। सिर्फ ये एक ही डिफरेंस है, होल नंबर के Set में 0 है और नेचुरल नंबर के Set में 0 नहीं है। अगला हमारे पास जो Set है उसका नाम है Set ऑफ इंटीजर्स। इस Set में हमारे पास पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों नंबर्स होते हैं, जैसे 0 + 1 + 2 + 3 या फिर -1 -2 -3 -4, इसे कहते हैं इंटीजर। इसको आप इस तरह से भी देख सकते हैं, जैसे set of natural numbers set of whole numbers का सबसेट है, यानी कि जो भी एलिमेंट्स हैं Set ऑफ नेचुरल नंबर्स में वो सारे elements set of whole numbers में हैं और उसके अलावा एक एडिशन है 0। तो इसलिए set of natural number set of whole number का सबसेट होता है। इसी तरह से Set ऑफ इंटीजर का भी नेचुरल नंबर सबसेट है। Set of even numbers and set of odd numbers. Set of even number को रिप्रेजेंट करते हैं E से और Set ऑफ ऑड नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं O से। Set ऑफ इवन नंबर में वो नंबर्स हैं जो कि 2 से डिवाइड हो सकते हैं और Set ऑफ ऑड नंबर्स में वो नंबर्स हैं जो 2 से डिवाइड नहीं हो सकते। नेक्स्ट हमारे पास Set है Set ऑफ प्राइम नंबर्स। इसको रिप्रेजेंट करते हैं P से। इस Set में जो हमारे पास एलिमेंट्स होते हैं वो एलिमेंट्स या खुद अपने आप से डिवाइड होते हैं या 1 से।
तो इसके लिए हमारे पास है 1, 2, 3, 4 नहीं हो सकता क्योंकि 4 2 से डिवाइड होता है। 5, 7, 9 नहीं हो सकता क्योंकि 9 3 के टेबल में भी आता है। 11, 13, 17, इसी तरह से जो नंबर्स किसी और टेबल में नहीं आते वो प्राइम नंबर्स होते हैं। नेक्स्ट Set है set of rational numbers. Rational numbers वो नंबर्स होते हैं जो कि फ्रैक्शन में लिखे जाते हैं। इसके अलावा हमारे पास और भी सेट्स हैं, set of irrational number, set of real numbers, set of complex numbers. तो आज हमने जाना कि कौन कौन से सेट्स होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
ये मालूमाती मवाद Nai Subah की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।